Hello and welcome back. COCO के टॉप MCQ Series में आपका स्वागत है। रीजनिंग का सीरीज चल रहा है जिसमें आज हम स्टार्ट करेंगे टॉपिक, वो है हमारा डाइस। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है डाइस। डाइस में बेसिकली आपको दो तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं आपको। एक तो ये पूछेगा कि आपको ऑपोजिट, ऑपोजिट मतलब विपरीत फलक पर कौन सा अंक आएगा या कौन सा डिजिट आएगा, आपको कुछ भी तरीके से आपको विपरीत फलक पर क्या आएगा, ठीक, ये आपको देगा वहां पर। पहला चीज आपको ये देगा, ठीक। सेकंड क्या देगा आपको, डाइस ओपन क्लोज देगा। ओपन क्लोज में बेसिकली यहां पर क्या करता है, ओपन वाला देता है और ये बोलेगा कि उसको हम ओपन करेंगे तो कौन सा फिगर फॉर्म हो सकता, कौन सा फिगर फॉर्म नहीं हो सकता, या किसको क्लोज करेंगे तो कौन सा बन सकता और कौन सा नहीं बन सकता है, ठीक है। हम एक नॉर्मल डाइस देखें तो उस डाइस में छह सरफेस होता है। ये इस तरीके का डाइस होता है, उसमें छह सरफेस होता है। पहला सरफेस, दूसरा सरफेस, तीसरा सरफेस, चौथा सरफेस और पांचवा, और ये छह सरफेस, ठीक। ये छह सरफेस होता है। हो सकता है कि आपको वहां पर एक डाइस दे, या हो सकता है कि आपको वहां पर दो डाइस दे, या हो सकता है कि आपको तीन या आपको उससे अधिक डाइस दे, ठीक। अब आपको दो डाइस देगा, इसका मतलब नहीं है कि वहां पर दो डाइस दिया है, इसका मतलब यह है कि आपके पास एक ही डाइस है। जैसे ये वाला डाइस है, इसके पोजीशन आपको अलग-अलग तरीके से दी है। जैसे अगर मैं यहां पर पांच लिखा हूं, यहां पर चार, यहां पर तीन, यहां पर दो, यहां पर इस तरीके से लिखा हूं मैं, होगा क्या कि एक बार इस तरीके से दिखाया जाएगा तो एक बार अपन यहां से व्यू देखेंगे तो यहां पर ये तीनों दिखेगा। अब अगर मैं व्यू यहां से लूंगा तो ये तीनों व्यू दिखेगा, जो यहां बैठा होगा उसको ये तीन व्यू दिखेगा यहां पर, जो उधर बैठा होगा उसको ये एक व्यू वाला दिखेगा अपने पास। तो होता क्या है कि आपके पास क्या होगा कि तीन डाइस दिया, दो डाइस दिया, इसका मतलब यहां पर क्या हुआ कि इसका मतलब एक ही डाइस है, उसको पोजीशन अलग-अलग तरीके से दिखाया, ये पहला। दूसरा, ऑपोजिट फेस आपको कभी भी दिखा, दिखाई आपको नहीं देगा, जैसे ये वाला फेस और ये वाला फेस, ठीक है, ये दो फेस आपका हुआ तो आप कुछ भी कर लीजिए, आपका ऑपोजिट साइज विपरीत फलक क्या होगा, आपको किसी भी कंडीशन पे आपको दिखाई नहीं देगा आपको, ठीक। ये दो चीज हमको याद रखना है कि हमको ऑपोजिट क्या होगा, दिखाई नहीं देगा। जैसे अगर मान लो एक आपका डाइस इस तरीके से आपको वहां पर बना हुआ आपको देता है, यहां पर चार है, यहां पर दो है और यहां पर पांच है, सपोज आपको दिया है, तो इसका मतलब आपको चार के साथ दो दिखाई दे रहा है और चार के साथ पांच दिखाई दे रहा है और दो के साथ पांच दिखाई दे रहा है। इसका मतलब किसी भी स्थिति में चार के विपरीत में दो नहीं होगा, दो के विपरीत में चार नहीं होगा।
दो के विपरीत में पांच और पांच के विपरीत में दो और पांच के विपरीत में चार और चार के विपरीत में पांच आपको किसी भी स्थिति में नहीं हो सकते, क्योंकि वो आपको विजिबल है आपको, ठीक, वो आपको क्या है, विजिबल है। चार के साथ क्या दिख रहा है, पांच दिख रहा है। चार के साथ क्या दिख रहा है, दो दिख रहा है, और दो के साथ क्या दिख रहा है, पांच दिख रहा है। तो इसको हम बोलते हैं आसन्न फलक। आसन्न फलक बोलते हैं एडजेसेंट फेसेस। मतलब जो भी आपका एडजेसेंट फेस होगा वो कभी भी किसी भी कंडीशन पे वो आपको दिखाई आपको नहीं देगा। ये सबसे पहला कॉन्सेप्ट है आपका इसका, ठीक, ये पहला कॉन्सेप्ट। दूसरा जो हम देखेंगे, सबसे पहले आपको पता करना पड़ता है कि वो जो डाइस है ना वो आपका स्टैंडर्ड है कि आपका नॉन स्टैंडर्ड है। मतलब वो जो पासा है वो मानक पासा है कि वो आपको अमानक पासा है। सबसे पहला काम आपको ये बताना पड़ता है। ये सपोज आपको दिया हुआ है, ठीक है, ये आपको दो पासा दिया है। अब अगर मैं यहां पर देखा कि यहां पर पहला काम क्या होगा, आपको पासा देगा तो आपको पहला काम आपको पता करना पड़ेगा कि क्या वो पासा मानक है कि अमानक है। कैसे पता करेंगे? अगर कोई से भी दो, कोई से भी दो एडजेसेंट फेस, मतलब जो आपके पास आसन्न फलक है, जो भी दो एडजेसेंट फेस है, अगर उनका टोटल सेवन नहीं आता है, अगर उनका टोटल सेवन नहीं आता है तो वो मानक पासा है। सेवन नहीं आएगा तो वो मानक पासा होगा। जैसे चार और दो छह, चार और पांच नौ, दो और पांच यहां पर मिलाया तो कितना आ रहा है, सात आ रहा है। इसका मतलब ये मानक पासा नहीं है, ठीक। यहां पर देखा तो तीन और छह नौ, तीन और दो पांच और छह और दो आठ आ रहा है। योग कहीं पर भी आपका सात आ रहा है क्या? सात नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये जो पासा होगा ये आपका मानक पासा होगा। क्या होगा हमारे पास, ये क्या होगा, मानक पासा ये कहलाएगा, क्योंकि आसन्न फलकों का जो योग है, कोई भी दो आसन्न फलकों का योग हमको सात नहीं मिला है तो वो यहां पर क्या होगा, मानक पासा होगा। अब अगर सपोज वो मानक पासा है तो एक के विपरीत में छह आएगा, छह के विपरीत में एक आएगा, दो के विपरीत में पांच आएगा, पांच के विपरीत में दो आएगा, तीन के विपरीत में चार आएगा और चार के विपरीत में क्या आएगा, पांच आएगा। ये श्योरिटी आपके पास होता है। मतलब जो भी ऑपोजिट साइड होगा उन ऑपोजिट साइड का जो योग होगा वो हमेशा यहां पर क्या होगा, सात होगा। तो वो हमारे पास क्या होगा, मानक पासा होगा। जब इनके कोई भी दो आसन्न फलकों का योग क्या होगा, सात नहीं होगा, तो वो मानक पासा कहलाएगा। और अगर योग सात मिल गया है तो वो आपका मानक पासा नहीं है। तो उस कंडीशन पे आपको विपरीत फलक पर बोला है तो आपको अलग-अलग यहां पर क्या बनेगा, स्थिति बनेगा आपको। ठीक, ये हमारे पास पहला चीज आपके पास हुआ। ठीक है, अब इसमें से जो है क्वेश्चन किस किस प्रकार पूछता है वो हम देखते हैं। ठीक, पहला जो फर्स्ट कंडीशन होगा, one, one face common, one face common होगा और सेम प्लेस में होगा। वन फेस कॉमन होगा और क्या होगा, सेम प्लेस में होगा। जैसे यहां पर दिया है चार, यहां पर दो, यहां पर एक, यहां पर चार, यहां पर पांच, यहां पर छह, ये हमको दिया है। तो हम देखते हैं कि ये पहले पासे में और दूसरे पासे में ये चार कॉमन है, चार कॉमन है, राइट। दूसरा सेम प्लेस में कॉमन है, यहां पर भी ऊपर के भाग में कॉमन है और यहां पर भी ऊपर के भाग में कॉमन है। तो उस कंडीशन पे इसके लेफ्ट में क्या है, दो, और इसके लेफ्ट में क्या है, पांच। तो दो के ऑपोजिट में क्या आ जाएगा, पांच। इसके राइट में क्या है, एक, इसके राइट में क्या है, छह। तो ये दोनों क्या हो जाएगा, ऑपोजिट, मतलब एक के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा, छह। अब बच क्या गया है, चार। दो को पांच मिल चुका है, एक को छह मिल चुका है, तो चार के लिए एक ही बचेगा और वो क्या बचेगा, तीन। ठीक, और उससे पहले हम लोग क्या देखेंगे, पाना पासा मानक है क्या मानक है, चार और दो छह, चार और एक पांच, दो और एक तीन, कहीं पर भी सात नहीं आया है। चार और पांच ग्यारह, सॉरी चार और पांच नौ, चार और छह दस, पांच और छह ग्यारह, सात नहीं आया, तो मतलब ये क्या है, मानक पासा है। तो ऑपोजिट जब मानक पासा होगा तो ऑब्वियसली एक के ऑपोजिट में क्या होगा, सात होगा, एक के ऑपोजिट में छह होगा, दो के ऑपोजिट में पांच और चार के ऑपोजिट में क्या होगा, तीन। ऑटोमेटिकली वो आपके पास आ जाएगा। दूसरी बार क्या होगा, आपका टू फेस कॉमन होगा। क्या होगा, टू फेस कॉमन होगा, वो कहीं पर भी हो उससे फर्क नहीं पड़ेगा, कहीं पर भी हो। ठीक, टू फेस कॉमन हो कहीं पर भी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको ना।
जैसे चार पांच दो, चार पांच तीन, ये हमको दिया है। तो दोनों में कॉमन क्या है? हम दोनों में कॉमन देखें कि यहां पर चार और पांच और यहां पर चार और पांच कॉमन है, तो क्या बच गया है? दो और तीन, तो दो के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा? तीन होगा। ठीक, क्लियर हुआ? ये हमारे पास दूसरा वाला हुआ। ठीक है, now the third condition, now the third condition is common तो होगा, वन फेस कॉमन होगा, वन फेस कॉमन होगा, वन फेस कॉमन होगा। पहली बार क्या था? वन फेस कॉमन था, वन फेस कॉमन था और क्या था? सेम प्लेस कॉमन था। अब सेम प्लेस नहीं है। ठीक है, जैसे मैं इसी फिगर में ले लेता हूं, मैं यहां पर चार लिया, तीन लिया और छह लिया। यहां पर मैंने चार लिया, यहां पर मैंने पांच लिया और यहां पर मैंने दो लिया। ठीक, अब इस कंडीशन पे क्या हो रहा है कि इससे पहले चार कॉमन था और चार सेम जगह कॉमन था, ऊपर ऊपर कॉमन था। क्या अब कॉमन है क्या सेम जगह? अब कॉमन नहीं है सेम जगह, अब डिफरेंट जगह कॉमन है। तो उस सिनारियो में क्या होगा कि एक बार आप क्या करेंगे, एक बार आप चलेंगे क्लॉकवाइज घड़ी के रुख में और एक बार चलेंगे एंटी क्लॉकवाइज। ठीक, घड़ी आपका इस तरीके से घूमता है, क्लॉकवाइज बोला तो इस तरीके से घुमाएंगे, एंटी क्लॉकवाइज बोला तो इस तरीके से घुमाएंगे। ठीक है, सॉरी एंटी क्लॉकवाइज बोला तो हम इस तरीके से घुमाएंगे। ठीक, अभी फोर को बेस लेते हैं, फोर से क्लॉकवाइज गए तो यहां पर क्या मिला? सिक्स, और फोर से क्लॉकवाइज गए तो यहां पर क्या मिला? टू। यहां से सिक्स मिला क्लॉकवाइज में और यहां से क्या मिला? टू, तो सिक्स के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा? टू। अब एंटी क्लॉकवाइज उल्टा चलते हैं, क्लॉक ऐसे उल्टा घूमेगा, क्लॉक घूमेगा ऐसे, ये क्लॉकवाइज हुआ और ये यहां पर इस तरीके से गया, वापस गया तो ये क्या हो जाएगा? एंटी क्लॉकवाइज होगा। यहां से इधर आए तो क्या मिला? तीन, और यहां से इधर आए तो क्या मिला? पांच, तो तीन को क्या मिल गया है? पांच। ठीक, छह को दो मिला है, तीन को पांच मिला, तो बचा कौन है? एक बचा है, तो एक को कौन मिलेगा? चार। ठीक, ये हमारे बेसिक वाले क्वेश्चन हुए। अब अगर सपोज कोई भी फेस कॉमन नहीं है, ठीक है ना, कोई भी फेस कॉमन नहीं है, कोई भी फेस कॉमन नहीं है, जैसे मान लो सपोज ये आपको दिया है ए, ये बी और ये सी, और ये आपको दिया हुआ है डी, ये ई और ये एफ। सपोज आपको इस तरीके से, क्या कोई चीज कॉमन दिख रहा है क्या? कोई कॉमन नहीं दिख रहा है। तो इसके ऊपर में ए और इसके ऊपर में डी, तो ए के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा? डी, बी के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा? ई, सी के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा? एफ। ठीक, तो हो सकता है कि जो डाइस हो वो आपको नंबर के रूप में दे, हो सकता है अल्फाबेट के रूप में दे, और कभी कभार आपको क्या करता है, कलर के रूप में देता है, और कभी कभार आपको साइन के रूप में देखता है। एक बार इसको ध्यान से देख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। मैंने एक महत्वपूर्ण चीज क्या बताया था कि विपरीत फलक कभी दिखाई नहीं देगा, ऑपोजिट फलक कभी दिखाई नहीं देगा। चलिए अब क्वेश्चंस पे आते हैं। Here comes the first question. यहां आपको बोला है कि तीन के विपरीत सतह पर क्या आएगा। ठीक है, तीन के विपरीत सतह पर यहां पर क्या आएगा, तो हम देखते हैं यहां पर हमारे पास क्या है, ये तीन है, ये पांच है और ये छह है। ये दोनों का योग करेंगे तो सात नहीं आ रहा है, ये दोनों का योग करेंगे तो सात नहीं आ रहा है, ये दोनों का योग करेंगे सात नहीं आ रहा है। जब कोई भी दो आसन्न फलकों का योग, कोई भी दो आसन्न फलकों का योग सात नहीं होगा तो पासा कौन सा कहलाएगा? तो वो जो मेरा पासा है ना, वो मेरा पासा क्या कहलाएगा? मेरा मानक पासा है। और जब मानक पासा में क्या होगा, एक के विपरीत में क्या आएगा? छह, तीन के विपरीत में क्या आएगा? चार, और दो के विपरीत में क्या आएगा? पांच। ठीक, तो पूछा क्या है? तीन का पूछा है, तो तीन के विपरीत सतह पे क्या आएगा? चार। ये हमारा आंसर होगा। क्लियर हुआ पहला क्वेश्चन आपको किस तरीके से बोला है आपका? ठीक, next come to the next question. ये आपका दो पासा है। मैंने पहले बताया अगर आपको दो पासा दिया है इसका मतलब वो दो पासा नहीं है, एक ही पासा है, उसको अलग अलग एंगल से आपको दिखा रहा है। एक बार इस एंगल से दिखा रहा है, एक बार इस एंगल से दिखा रहा है, या एक बार इस एंगल से, एक बार उस एंगल से, तो उनका एंगल डिफरेंट है आपका। तो जो जिसके ऑपोजिट में है ना वो उसी के ऑपोजिट में रहेगा, चाहे आप कितना भी उसको आप टिल्ट कर ले, रोटेट कर ले आपको। ठीक है, तो इस चीज को याद रखिएगा। तो बोला है कि तीन के ऑपोजिट में क्या आएगा, एकदम इजी है, देख के हम समझ गए हैं। दो पांच दो पांच कॉमन है, दो पांच दो पांच कॉमन है, यहां क्या बच गया तीन, यहां क्या बच गया है चार। तो तीन के ऑपोजिट में हमारे पास क्या होगा, तीन के ऑपोजिट में हमारे पास क्या होगा, चार हो जाएगा। क्लियर? चार के ऑपोजिट में क्या होगा तीन, तीन के ऑपोजिट में क्या होगा चार हमारे पास होगा। Now the next question, दो के विपरीत में कौन सा होगा? ठीक है, सॉरी तीन पांच, तीन पांच कॉमन है, बच कौन गया है? एक और दो, तो दो के विपरीत में कौन सा आएगा? एक, हमारा आंसर। अगला, दो के ऑपोजिट में कौन सा आएगा? ठीक, अब इसमें कोई भी दो फेस तो कॉमन नहीं है, है ना, और ये हमारे पास अमानक पासा है। ठीक, अमानक पासा है। क्यों अमानक पासा है? अमानक पासा इसलिए है क्योंकि दो और पांच कितना हो जा रहा है? सात हो जा रहा है। योग सात मिला मतलब अमानक पासा है, और दोनों एक ही पासा मतलब ये भी अमानक है, तो मतलब ये भी अमानक ही होगा आपके पास। ठीक है, उसमें कंफ्यूज नहीं होना। तो लेकिन इसमें यहां पर क्या हो रहा है मालूम? आपके पास पांच कॉमन है, तो याद होगा आपके पास पांच से अपन क्लॉकवाइज घुमाए, पांच से क्लॉकवाइज घुमाए तो यहां पर क्या मिला? छह, और क्लॉकवाइज में यहां पर क्या मिला? दो। तो मैं ये बोल दिया कि छह को कौन मिलेगा? दो मिलेगा, तो दो को कौन मिलेगा? छह, ये होगा। अब अगर सपोज मान लो तीन के ऑपोजिट में पूछा है, तीन के ऑपोजिट सपोज पूछा है, तो पांच के ऑपोजिट में क्या हुआ? तीन हुआ, और पांच के ऑपोजिट में क्या हुआ? विपरीत मतलब एंटी क्लॉकवाइज गए, तो तीन को क्या मिला है? तीन को मिला है चार। ठीक, अब तीन को चार मिला है, एक को दो, तीन को चार मिला है, छह को दो मिला है, तो बच कौन गया है? एक। तो एक को कौन मिलेगा? एक को कौन मिलेगा? एक को क्या मिलेगा? पांच। अगर सपोज आपको एक का या पांच का पूछता है तो उस अवस्था में ध्यान से देख लीजिए। फिर अगले प्रश्न में आते हैं। छह के विपरीत तल पर कौन सा होगा? यह है तो अमानक पासा, क्योंकि दो और पांच, एक और छह। ठीक, छह के विपरीत तल पर कौन सा आएगा? अब यहां देखते हैं, हम ए को लेते हैं, एक से छह, एक हमारा बेस है ना, एक से एंटी क्लॉकवाइज गए तो क्या मिला? छह मिला, और एक से एंटी क्लॉकवाइज तो क्या मिला? दो मिला। तो छह के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा? छह के ऑपोजिट में दो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, और, और बना के देख लेते हैं हम। अब अगर सपोज एक से क्लॉकवाइज गए तो क्या मिला? यहां पर तीन मिला है, और यहां पर क्या मिला है? पांच। तो छह को दो मिला, तीन को पांच मिला, बच कौन गया है? एक, तो एक को क्या मिलेगा? चार। ये भी आपको पूछ सकता है।
चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब तक दो पासा था, अब आपको तीन पासा है, इसका मतलब पासा एक ही है, पासा एक ही है, वो आपको तीन अलग अलग आपको एंगल से आपको दर्शा रहा, दिखा रहा है, ठीक है। ये तो हम समझ गए कि अमानक पासा है। कैसे समझे अमानक पासा है? क्योंकि छह और एक कितना हो गया, छह और एक कितना हो गया, सात हो गया। तो कोई भी दो आसन्न फलक, दो एडजेसेंट, कोई सा भी दो, इन तीनों में कोई सा भी दो आसन्न फलकों का योग कितना मिल गया, सात मिल गया। इसका मतलब वो है हमारे पास क्या है, हमारे पास वो स्टैंडर्ड डाइस आपके पास नहीं होगा। और पूछा है कि दो के ऑपोजिट में क्या आएगा, दो के ऑपोजिट में क्या आएगा, ठीक है। कहीं ऐसा कोई चीज है कि दो दो चीज कॉमन है? हाँ, चलिए यहां देख लेते हैं, एक चार कॉमन है, एक चार कॉमन है, ठीक। तो दो के ऑपोजिट में क्या होगा, एक चार एक चार कॉमन है, तो बच कौन गया, दो, दो के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा, छह, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। दो के ऑपोजिट में क्या पूछा हमको, छह पूछा ना, हाँ। यदि दो नीचे है तो शीर्ष पर कौन सा होगा, मतलब एक टॉप होगा तो नीचे का कौन सा होगा, या नीचे का देगा तो पूछेगा टॉप का, सिंपल है, ठीक। चलिए अब तक नंबर था, अब अल्फाबेट है ए बी सी डी। सी और सी कॉमन है, सेम जगह में कॉमन है, समझ में आ रहा है, कॉमन के यहां पर सेम जगह में है, तो ए को कौन मिल गया है, डी, ठीक है। क्योंकि अगर सेम जगह कॉमन होता तो पहले बताया आपको, सेम जगह कॉमन होगा तो क्या होगा, लेफ्ट लेफ्ट बराबर होगा, राइट राइट बराबर होगा, टॉप टॉप बराबर होगा, ठीक। नहीं सॉरी सॉरी ऑपोजिट जगह है ना, ओके ओके सॉरी सॉरी, ये ऑपोजिट जगह में, ठीक, दोनों में कॉमन क्या है, सी अलग अलग जगह है, ठीक है। अच्छा तो अब क्या करें अपन लोग, सी से चलते हैं, सी से हम क्लॉकवाइज जा रहे हैं, सी से हम क्लॉकवाइज गए तो क्या मिला, डी मिला। सी से क्लॉकवाइज गए तो क्या मिला, बी, तो डी को कौन मिला, बी मिला, ठीक। एंटी क्लॉकवाइज गए, सी से गए तो कौन मिला, ई मिला। सी से क्लॉकवाइज गए, एंटी क्लॉकवाइज क्या मिला अपने पास, ठीक है ना, पहले क्लॉकवाइज गए थे, यहां पर क्या मिला, ई को क्या मिला, ए मिला। तो बच कौन गया है, ई को ए मिला है, बच कौन गया है, सी। सी के साथ में ए बी सी डी हो चुका है, तो बचा कौन है, एक एफ है। तो सी के ऑपोजिट में कौन सा बोलेगा, सी के ऑपोजिट या सी के सामने कौन सा आएगा, तो एफ हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। अगला ध्यान से देखिए, कोई चीज कॉमन है? हाँ, एक दो, एक दो कॉमन है, बच कौन गया? चार, ठीक है ना, एक और दो कॉमन है ना, ठीक ठीक। कॉमन कौन सा है? एक और दो कॉमन है, ठीक। देखिए कॉमन कौन सा है इसमें, कॉमन देख लीजिए। अच्छा, पहले में कोई चीज कॉमन नहीं है, ठीक। अच्छा, यहां से एक चीज अपन देखेंगे तो ये कितना है, एक तीन कॉमन है, एक तीन कॉमन है, तो बच क्या गया? दो और पांच। तो ये मैं श्योर हो गया कि दो को क्या मिल रहा है, पांच, ठीक है। और कोई चीज यहां पर? ठीक, और दोनों में कोई चीज कॉमन है? चलिए, अब कोई कॉमन दिख नहीं रहा तो हम क्या कर लेते हैं, दो को ही बेस ले लेते हैं, ठीक है। यहां पर हम क्या कर लेते हैं, दो को, दोनों में कॉमन क्या है, दो कॉमन है, दो कॉमन है ना, ठीक, दो कॉमन है। दो से क्लॉकवाइज गए तो क्या मिला, तीन। दो से क्लॉकवाइज गए तो क्या मिला, तीन। क्लॉकवाइज ऐसे जाएगा ना, क्लॉक ऐसे जाएगा। दो से हम आगे आए तो यहां पर क्या मिला मुझे, यहां प्राप्त क्या मिला है, तीन हमको मिला है, ठीक। अब इसी दो से हम क्लॉकवाइज ऐसे जा रहे हैं, क्लॉकवाइज, क्लॉक ऐसे घूमेगा, क्लॉक का घूमने का ये तरीका होता है, एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से होता है। तो तीन के ऑपोजिट में क्या मिल जाएगा, चार। तो चार के ऑपोजिट में क्या होगा, तीन। ये हमारा आंसर हो जाएगा तीन, ठीक। चलिए अगला देखते हैं, नाइन्थ नंबर, ध्यान से देखिए, ठीक। पहला काम देखेंगे अपन स्टैंडर्ड है कि नॉन स्टैंडर्ड है। देख के समझ में आएगा नॉन स्टैंडर्ड है, क्यों? क्योंकि दो और पांच यहां पर क्या हो जा रहा है, सात हो जा रहा है, ठीक है। अब पांच एक चार, ठीक, क्या कह दिया आपके पास, हम ध्यान से देखें तो पहले में पांच चार एक दिया, दूसरे में क्या दिया चार छह तीन, और तीसरे में यहां पर क्या दिया दो छह और पांच। छह का पूछना अपने पास, ठीक है, अपने पास छह का, ठीक। अब यहां पे देखते हैं अपन लोग, देखो ये छह, ये छह निकाल लिए। यहां पर क्या बचा आपके पास? यहां पर तीन बचा और यहां पर क्या बचा है? पांच। तीन के ऑपोजिट में क्या होगा? पांच होगा। ठीक है, तीन के ऑपोजिट में पांच, चार के ऑपोजिट में क्या होगा? दो। तो तीन को पांच मिल चुका, चार को दो मिल चुका है, तो छह के लिए कौन बचा है? छह के लिए सिर्फ एक ही बचा है। कौन बचा है? एक। इसीलिए एक हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया? कौन सा था ये? नौवां नंबर। चलिए दसवां आते हैं। छह के सामने कौन सा अंक है आपको यह पूछा है। छह के सामने कौन सा अंक है आपको यह पूछा है। ठीक, यहां हम देखें तो पांच पांच सेम जगह कॉमन है, तो चार को कौन मिलेगा? तीन मिलेगा। एक को कौन मिलेगा? छह मिलेगा। तो छह के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा? एक। समझिए कितना आसान है। चार आ गया, अब देखिए चार वाला, तीन के ऑपोजिट में क्या है आपको यह पूछा है। ठीक है, आपको एक चीज बताया था, एक चीज आपको यह बताया था कि आपको एक इंपॉर्टेंट चीज यह था कि कभी भी विपरीत फलक दिखाई देगा क्या? आपको कभी भी विपरीत फलक दिखाई नहीं देगा। जैसे दो, चार और छह आपको एक साथ दिखाई दिया, जहां पे दो, चार और छह आपको एक साथ दिखाई दिया, इसका मतलब दो के विपरीत में किसी भी स्थिति में चार और छह नहीं हो सकता, छह के विपरीत में किसी भी स्थिति में दो और चार नहीं हो सकता, और दो के विपरीत में चार और छह और चार के ऑपोजिट में दो और छह, मतलब ये जो दिख रहा है ना वो एक दूसरे अगेंस्ट में नहीं हो सकता है, क्योंकि वो हमको दिखाई दे रहा है, विजिबल है ऑपोजिट साइड आपका। ठीक, अब पूछा यहां पर क्या बोला, तीन का, तो अपन तीन को लेते हैं। अब तीन को ले लेते हैं, तीन के साथ क्या क्या दिखाई दे रहा है? तीन के साथ मुझे यहां पर इस फिगर में एक दिखाई दिया और दो दिखाई दिया। इस फिगर में मैं देखा तो मुझे पांच भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि एक तो दिखाई दिया है और यहां पर चार भी दिखाई दे रहा है। तो एक चीज है मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, वो हमारे पास क्या है, छह, जो हमको दिखाई नहीं दे रहा है। तो तीन के विपरीत में यहां पर क्या होगा, छह होगा।
ठीक, तो याद समझ में क्या क्या देखना है, पासा मानक है कि अमानक है आपको वो देखना है। एक फेस कॉमन है, दो फेस कॉमन है, सेम जगह कॉमन है, डिफरेंट जगह कॉमन है, आपको वो देखना है। और कौन सा चीज आपको सबसे ज्यादा बार दिखा गया जो उसका अगेंस्ट में पॉसिबल होगा नहीं दिखने का। ठीक, यही आपको बस चार पांच चीज आपको ध्यान में रखना है। बारह नंबर सेम वही है, तीन के ऑपोजिट में यहां पर क्या होगा, तीन के ऑपोजिट में यहां पर क्या होगा। ठीक, यहां देखते हैं तीन और तीन, देखो छह को मिल गया दो, एक को मिल गया पांच, बच कौन गया है चार, तो तीन को कौन मिलेगा, तीन को मिलेगा चार। देख लीजिए ध्यान से, दिख गया, गुड। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सेम वही बोला, तीन के ऑपोजिट में क्या होगा। ठीक है भाई, देखिए देखिए, छह चार छह चार कॉमन है, तो आंख बंद करके तीन के ऑपोजिट में क्या होगा, दो। इतना ही आपको समय लगना है, क्योंकि अब आप लोगों ने मास्टरी हासिल कर लिया है, है ना, अब आप लोग समझ चुके हैं। फोर्टीन्थ बताइए क्या होगा चार के ऑपोजिट में। हम देखते हैं कि सभी में आपको चार दिया, सभी में आपको चार दिया, चार के साथ छह दिखाई दे रहा है, पांच दिखाई दे रहा है, दो दिखाई दे रहा है, एक दिखाई दे रहा है। क्या कहीं पर भी तीन दिखाई दे रहा है? कहीं पर भी तीन दिखाई नहीं दे रहा है, तो चार के ऑपोजिट में क्या हो जाएगा, तीन हमारे पास होगा। अगला, अच्छा वही क्वेश्चन सेम रिपीट हो गया है, कोई बात नहीं। अब आ जाते हैं अगला कॉन्सेप्ट। अब ये आपको दिया हुआ है, ठीक है, यहां से आपका चालू हो रहा है कि इनको अगर मैं क्या कर रहा हूं, क्लोज कर रहा हूं, मतलब ये मेरे पास एक पासा ओपन करके दिया है, मतलब आपको पासा यहां पर क्या था, अपने क्लोज अभी तक पासा हो रहा था, अब आपके पास पासे में जो छह सरफेस है ना, पूरे छह को आपको क्या कर दिया, ओपन कर दिया, ठीक है। तो उसमें कौन सा बन सकता है, कौन सा नहीं बन सकता। तो जब पासा इस तरीके से ओपन होगा तो यहां पर क्या होगा, थोड़ा ध्यान देना कि एक एक छोड़ के, एक एक छोड़ के ये छह के ऑपोजिट में क्या होगा? चार। किसी भी स्थिति में छह और चार एक साथ दिखाई नहीं देंगे, ये पहला कंडीशन, क्योंकि अल्टरनेट, अल्टरनेट मतलब एक छोड़ के जो एक बनता है ना, वो उसका ऑपोजिट होता है। जैसे छह का ऑपोजिट कौन हो गया? तीन, सॉरी चार हुआ, तीन का ऑपोजिट कौन हुआ? पांच हुआ, तो बच कौन गया है? एक, और कौन बच गया है? दो। तो एक के ऑपोजिट में क्या होगा? दो होगा, छह के ऑपोजिट में चार होगा और तीन के ऑपोजिट में क्या होगा? पांच होगा। ये जो जोड़ी बताया हूं, ये जोड़ी किसी भी स्थिति में आपको एक साथ दिखाई आपको नहीं देगा। हम यहां पे देखते हैं तो छह और चार दिखाई दे रहा है, तो ये तो नहीं बन सकता। यहां पर हम देखें तो तीन और पांच दिखाई दे रहा है, तो ये भी नहीं बन सकता। ठीक, यहां पर हम दिखाई दे तो एक और दो दिखाई दे रहा है, जो पॉसिबल नहीं है, तो सिर्फ एक ही फिगर बन सकता है, कौन सा बन सकता है? सी। तो ये हमारा आंसर होगा। क्लियर हुआ? ध्यान से देख लीजिए, विपरीत फलक कभी भी आपको दिखाई नहीं देगा, बस आपको ये देखना है कि कौन सा आपको नहीं बन सकता आपको, या कौन सा आपका बन सकता है। ठीक, अब यहां पर बताया आपको, तो ये कंफर्म हो गया कि इस स्टार के साथ ये आपका, सॉरी सॉरी, ये डॉलर के साथ आई दिखाई नहीं देगा, इस हैश के साथ स्टार दिखाई नहीं देगा, और परसेंट के साथ ये less than, sorry greater than का वैल्यू आपको दिखाई नहीं देगा। ठीक, तो पहले अपन लोग क्या देख लेते हैं, आई देख लेते हैं। आई और ये दिया ना अपने पास, पहले अपन लोग क्या देखते हैं, आई, आइटा आई के साथ अपने साथ डॉलर दिखाई नहीं देगा, आई के साथ डॉलर, आई के साथ डॉलर नहीं बन सकता। हैश के साथ स्टार, हैश के साथ स्टार नहीं बन सकता। ग्रेटर देन के साथ परसेंटेज, ग्रेटर देन के साथ परसेंटेज ये नहीं बन सकता, सिर्फ एक ही बन सकता है, वो हमारे पास ये वाला है। अगला एक्स और जेड, इसको आगे बढ़ाया तो यहां पर पी इधर लेके चला गया, ठीक है, तो वाई के साथ पी और क्यू के साथ आर, तो क्यू के साथ आर देखते हैं, क्यू के साथ आर नहीं बन सकता, वाई के साथ पी, वाई के साथ पी नहीं बन सकता, एक्स के साथ जेड नहीं बन सकता क्योंकि ये ऑपोजिट है, आपको दिखाई नहीं दे सकता, तो एक ही बनेगा, कौन सा बनेगा? डी, वो हमारा आंसर होगा।
Now the next one, इसको ऊपर लेके गए तो जी के साथ वाई, जी के साथ में वाई आपको कभी दिखाई आपको नहीं देगा, जी वाई पॉसिबल नहीं है, जी वाई पॉसिबल नहीं है, ठीक। बी के साथ में डब्ल्यू, बी के साथ में डब्ल्यू पॉसिबल नहीं है। बस कौन गया, ओ के साथ आर, कहीं पर नहीं दिखा है, तो सिर्फ आपका ये फिगर बनेगा क्योंकि बाकी तीनों बन नहीं सकते। बस आपको क्या करना है, जो नहीं बनेगा उसको एलिमिनेट कर देना है, तो आपके पास वही बचेगा जो बनेगा। अगला, ये आपको वन टू थ्री करके भी दे सकता है या आपको एबीसी करके दिया, और हो सकता है कि ये आपको कलर दे, लाल काल, लाल काला पीला नीला आपको ऐसा दे सकता है। आपको ए के साथ में डी नहीं आ सकता, यही नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा और ये भी नहीं बनेगा, तो एक ही बच गया है एन के, है ना। अच्छा, कौन सा बनाया जा सकता है, ठीक। अच्छा, अभी तक यहाँ पर क्या था, इससे पहले यहाँ पर क्या था अभी तक, ठीक ठीक। अच्छा, कौन सा इसमें नहीं बनाया जा सकता, ठीक है ना। ए के साथ डी, बी के साथ ई, कौन सी बनाई जा सकती है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन क्या होगा, एन के साथ ओ। अच्छा, ये थोड़ा सा हो गया है, है ना, वो एक्चुअली यहाँ पे डी कर लीजिएगा, है ना, एन डी बी, ये डी कर लीजिए, वो, वो हो गया, प्रिंट हो गया, ठीक, ये डी है, ठीक। कौन सा बनाया जा सकता है, तो आपका ये बना, क्योंकि बाकी सब में A D A D E common है, ए डी कॉमन है, तो बच क्या गया एन बी डी, वो डी है, ठीक है। तो हमारे पास ये आपका बनाया जा सकता है, ठीक। तो ये हमारा डाइस का था। डाइस में बेसिकली आपको इतना ही पूछता आपको, ठीक, वो आपको नहीं पूछेगा कि आपको कलर कर दिया, उसको काट दिया है तो किसमें कितना काला होगा कितना नीला होगा, ये वाला पोर्शन आपके सीजीएल कैट वो लेवल पे आते हैं, ठीक। डाइस में बेसिकली आपको क्या पूछेगा, एक तो आपको ये पूछेगा कि आपके विपरीत सतह पर कौन सा होगा, आपको एक ये पूछेगा, पहला चीज आपको पूछेगा। दूसरा, ये जब आपको ओपन और क्लोज करेगा ना तो कौन सा फिगर बन सकता है और कौन सा नहीं बन सकता, आपको ये वाला पूछेगा। ये दो चीज है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।